सभी को नमस्कार, मेरे चानल में आपका स्वागत है, आज मैं आप सभी के साथ एक छोटी सी हिंदी कहानी साजा करना चाता हूँ, कहानी का नाम शेर और चुहा कहानी, एक बार की बात है, जब एक शेर जंगल में सो रहा था उस समय एक चुहा उसके शरीर में उच्छल कूत क करने लगा अपने मनोरंजन के लिए, इससे शेर की नींद खराब हो गई और वो उठ गया साथ में गुस्सा भी हो गया, वही फिर वो जैसे ही चुहे को खाने को हुआ तब चुहे ने उससे विंती करी कि उसे वो आजाद कर दे और वो उसे कसम देता है कि कभी यदी उसकी जरूरत पड़े तब वो जरूर से शेर की मदद के लिए आएगा, चुहे की इस सासिकता को देख कर शेर बहुत हसा और उसे जाने दिया, कुछ महिनों के बाद एक दिन कुछ शिकारी जंगल में शिकार करने आए और उन्होंने अपने जाल में शेर को फसा लिया, वही उस उन्होंने एक पेड से बांध भी दिया, ऐसे में परेशान शेर खुद को छुडाने का बहुत प्रयत्म किया, लेकिन कुछ कर न सका, ऐसे में वो जोर से दहारने लगा, उसकी दहार बहुत दूर तक सुनाई देने लगी, वही पास के रास्ते से चुहा गुजर रहा था और जब उसने शेर की दहार सुनी तब उसे आभास हुआ की शेर तकलीफ में है, जैसे ही चुहा शेर के पास पहुचा वो तुरंद अपनी पैनी दान्तों से जाल को कुतरने लगा और जिससे शेर कुछ देर में आजाद भी हो गया, और उसने चुहे को धन्यवाद दी बा झाल के पास हुआ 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 है